देखो जो नेक्स्ट चैप्टर है उसका नाम है Moving Charges and मैग्नेटिज्म। इस चैप्टर में हमको दो चीजें पढ़नी है मेनली, एक तो मैग्नेटिक फोर्स के बारे में और एक मैग्नेटिक फील्ड के बारे में। ठीक है, दो चीजें हम मेनली पढ़ेंगे। कौन-कौन सी दो चीजें? एक तो मैग्नेटिक फोर्स, किसी भी चार्ज पार्टिकल पे कितना मैग्नेटिक फोर्स लगता है जब वो किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर मूव करता है, या फिर किसी करंट कैरिंग वायर के ऊपर किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कितना मैग्नेटिक फोर्स लगता है। एक तो हम इसको कैलकुलेट करेंगे और दूसरी चीज हम कैलकुलेट करेंगे मैग्नेटिक फील्ड जो कोई भी करंट कैरिंग वायर प्रोड्यूस करता है या कोई भी करंट कैरिंग कॉइल प्रोड्यूस करती है। तो ये चीजें इस चैप्टर में हम लोगों को स्टडी करनी है। ठीक है, एक एक करके सारी चीजों पे आते हैं। सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था ओर्स्टेड। ओर्स्टेड ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिससे उन्होंने ये पता लगाया कि जब हम किसी भी वायर में करंट फ्लो करते हैं तो उस वायर के चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। वायर के चारों तरफ क्या होगा? एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। इन्होंने क्या किया, एक वायर लिया और उस वायर के चारों तरफ ऐसे बराबर डिस्टेंस पे कुछ मैग्नेटिक निडल्स को रख दिया या कंपास को रख दिया। कंपास के अंदर एक मैग्नेटिक निडल होती है जो छोटी सी एक मैग्नेट होती है एक्चुअल में। तो ये जो वायर है इसके चारों तरफ इक्वल डिस्टेंस पे चारों तरफ क्या रख दिया, कंपास को रख दिया, डिफरेंट कंपास को रख दिया। अब इस वायर में करंट फ्लो करके देखा, उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जैसे ही हम इस वायर में करंट फ्लो करते हैं तो वो जो मैग्नेटिक निडल्स है, पहले वो रैंडमली इधर उधर अलग अलग डायरेक्शन में थी, जैसे इस वायर में करंट फ्लो किया गया तो उन्होंने देखा कि ये जो मैग्नेटिक निडल्स है ये एक सर्कल की फॉर्म में अरेंज हो रही है। इनकी जो डायरेक्शन है वो कुछ इस टाइप की है कि उन डायरेक्शंस को अगर मिलाया जाए तो एक सर्कल बन जाएगा। तो इससे उन्होंने ये पता लगाया कि जब हम किसी भी वायर में करंट फ्लो करेंगे तो उसके चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड बनेगा और वो मैग्नेटिक फील्ड इन मैग्नेटिक निडल्स के ऊपर फोर्स लगाएगा जिससे ये सर्कल की फॉर्म में अरेंज हो जाती है। तो इससे एक चीज ये भी पता चली कि वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो कौन सी शेप में होगा, वो सर्कल्स की शेप में होगा। ठीक है, पहली चीज तो ये पता चली कि जब हम किसी भी वायर में करंट फ्लो करेंगे तो उससे क्या होगा, एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। और दूसरी बात क्या पता चली कि वो जो मैग्नेटिक फील्ड है जो करंट कैरिंग वायर के चारों तरफ प्रोड्यूस हो रहा है वो कौन सी डायरेक्शन में है, वो सर्कल्स की फॉर्म में है, ऐसे सर्कल बनेंगे ऐसे। फिर उन्होंने एक और चीज करके देखी, इस वायर में फ्लो होने वाले करंट को अपोजिट करके देखा। अपोजिट मतलब इसकी डायरेक्शन रिवर्स कर दी। अभी ऊपर की तरफ करंट जा रहा है तो उसको डाउनवर्ड कर दिया, बैटरी का जो पोलैरिटी है प्लस माइनस है उसको उल्टा कनेक्ट कर दिया इस वायर के अक्रॉस, तो सर्किट में फ्लो होने वाला करंट है, जो करंट है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो गया। जैसे ही वायर में अपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो हुआ तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि ये जो मैग्नेटिक निडल्स हैं इनमें डिफ्लेक्शन जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है। जैसे ये वाली जो मैग्नेटिक निडल है इसका नॉर्थ पोल इधर है, साउथ पोल इधर है, तो जैसे ही करंट की डायरेक्शन रिवर्स करेंगे तो ये उल्टा हो जाएगी। अभी ये ऐसे है, एकदम से ये पलट के रिवर्स हो जाएगी, ये ऐसे है, ये पलट के एकदम से रिवर्स हो जाएगी। नॉर्थ पोल है वहां पे साउथ पोल चला जाएगा, साउथ पोल है उसकी जगह नॉर्थ पोल आ जाएगा। आया समझ में?
इसका मतलब ये है कि जैसे ही हम करंट की डायरेक्शन चेंज करते हैं वैसे ही इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है इसकी डायरेक्शन भी चेंज होती है। अगर करंट की डायरेक्शन को आप रिवर्स कर दोगे, उल्टा कर दोगे, तो इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो भी पहले से उल्टा हो जाएगा। समझ में आया क्या? पहले अगर वायर में करंट फ्लो होने से इसके चारों तरफ इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो जैसे करंट की डायरेक्शन रिवर्स करोगे तो ये अपोजिट डायरेक्शन में प्रोड्यूस होने लग जाएगा। अभी भी सर्कल की फॉर्म में ही होगा लेकिन डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी। किसी भी करंट कैरिंग वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सर्कल्स की फॉर्म में होता है। इसको प्रूव करने के लिए एक और एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने। उन्होंने एक कार्डबोर्ड लिया और उसके ऊपर आयरन के छोटे-छोटे पार्टिकल्स डाल दिए। अब इसके आर पार एक वायर को बाहर निकाला, इस तरीके से इंसर्ट करके इधर से बाहर निकाल लिया, और जैसे ही उस पर करंट फ्लो किया गया तो उन्होंने देखा कि ये जो आयरन के पार्टिकल्स हैं जो इस कार्डबोर्ड के ऊपर बिखरे हुए हैं ये सर्कल की फॉर्म में अरेंज हो गए। जैसे कि यहाँ पे दिखा रखा है ये सर्कल की फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं। तो ये भी इस चीज का प्रूफ है कि इस वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सर्कुलर फॉर्म में होगा। तो एक चीज याद रखनी है कि किसी भी करंट कैरिंग वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो किसकी फॉर्म में होगा, वो सर्कल्स की फॉर्म में होगा। ठीक है, ये चीज याद रखनी है। अच्छा, अब ये जो मैग्नेटिक फील्ड इस करंट कैरिंग वायर की वजह से प्रोड्यूस होगा, इसकी डायरेक्शन पता करने के लिए भी एक रूल होता है जिसको हम बोलते हैं right hand thumb rule. Right hand thumb rule ये बोलता है कि जिस डायरेक्शन में करंट है वायर के अंदर, उस डायरेक्शन में आप राइट हैंड थंब को पॉइंट करो। राइट हैंड थंब को कौन सी डायरेक्शन में पॉइंट करना है? करंट की डायरेक्शन में। तो वायर के चारों तरफ फिंगर जिस डायरेक्शन में कर्ल होंगी, घूमेंगी, वही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे करंट ऊपर की तरफ है, वायर में करंट किधर है? ऊपर की तरफ, तो मैं थंब को किधर रखूं? ऊपर की तरफ रखूंगा। तो वायर के चारों तरफ फिंगर जैसे घूम रही है वही क्या होगा, इसके चारों तरफ प्रोड्यूस होने वाले मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। जैसे थंब को ऊपर रखा तो फिंगर्स ऐसे घूम रही है, इधर तो इनवर्ड जा रही है और इधर से घूम के आउटवर्ड आ रही है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है। इसमें ड्रॉ करके बताऊं तो अगर हम करंट की डायरेक्शन में राइट हैंड थंब को रखते हैं तो फिंगर्स इधर तो इनवर्ड जा रही हैं और इधर से घूम के आउटवर्ड आ रही है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो इधर तो होगी इनवर्ड और इधर क्या होगी, आउटवर्ड होगी। ये ऊपर वाला पोर्शन पीछे मान लो, ये वाला आगे, तो इधर तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड जा रहा होगा और इधर से घूम के आउटवर्ड आ रहा होगा। आया समझ में? अच्छा, कोई भी चीज प्लेन के परपेंडिकुलर इनवर्ड डायरेक्शन में अगर होती है तो उसको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है, उसको हम क्रॉस के सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड जा रहा है तो उसको क्रॉस के सिंबल से बताना है, और यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड बाहर आ रहा है, आउटवर्ड आ रहा है, तो उसको डॉट के सिंबल से बताना है। तो ये जो डॉट और क्रॉस का सिंबल है ये किसके लिए है?
कोई भी चीज जो प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड या इनवर्ड है उसको बताने के लिए होता है। इस चैप्टर में हम इन सिंबल्स को यूज करेंगे तो इनका आप मतलब याद रखो। अगर क्रॉस का सिंबल कहीं पे बनाया हुआ है तो इसका मतलब वो चीज प्लेन के परपेंडिकुलर इनवर्ड डायरेक्शन में है, और कहीं पे अगर डॉट का सिंबल बनाया हुआ है तो इसका मतलब क्या होगा, वो चीज प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड है। इस प्लेन में अगर कोई चीज है उसको तो आप इजीली ड्रॉ कर ही सकते हो, लेकिन जो चीज प्लेन के परपेंडिकुलर है आउटवर्ड या इनवर्ड उसको ड्रॉ करने के लिए सिंबल होते हैं। ठीक है, जो राइट हैंड थंब रूल है वो ये बोलता है कि जिस डायरेक्शन में करंट है उस डायरेक्शन में आपको राइट हैंड के थंब को रखना है। याद रखना है, इसके लिए राइट हैंड ही यूज करना है। अगर लेफ्ट हैंड यूज करोगे तो डायरेक्शन गलत आएगी, अपोजिट आएगी। तो राइट हैंड थंब को आपको करंट की डायरेक्शन में पॉइंट करना है और फिंगर्स के घूमने की डायरेक्शन देखनी है। जो वायर के चारों तरफ फिंगर्स के घूमने की डायरेक्शन होगी वही क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कंसिडर की जाएगी। ये चीज समझ में आई क्या? चलो इसके बेसिस पे एक दो एग्जाम्पल करते हैं। मान लो कि एक वायर है जिसमें करंट है आउटवर्ड। ये मैंने डॉट का सिंबल किसके लिए बनाया है, करंट की डायरेक्शन बताने के लिए, जो कि किधर है, आउटवर्ड। तो बताओ इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो कौन सी डायरेक्शन में होगा? इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा ना, वायर को मैंने कैसे रखा है, बोर्ड के परपेंडिकुलर रखा है और इसमें करंट बाहर की तरफ आ रहा है। डॉट का मतलब इसमें करंट किधर आ रहा है, बाहर की तरफ। तो इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो कौन सी डायरेक्शन में होगा? कैसे चेक करना है? सबसे पहले थंब को करंट की डायरेक्शन में पॉइंट करना है। करंट किधर है, आउटवर्ड, तो थंब को कर लो आउटवर्ड। तो फिंगर्स कैसे घूम रही हैं, ये वाली डायरेक्शन क्या है, ये तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। इसका मतलब इस वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कौन सी डायरेक्शन में होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। आया समझ में? अगर किसी वायर में करंट की डायरेक्शन इनवर्ड है जो कि प्लेन के परपेंडिकुलर रखा हुआ है, तो अगर करंट की डायरेक्शन इनवर्ड जा रही है तो बताओ इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कौन सी डायरेक्शन में होगा। इस बार क्या करना है, थंब को करंट की डायरेक्शन में यानी कि इनवर्ड डायरेक्शन में रखना है, इनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंट करना है थंब को। तो फिंगर्स के घूमने की डायरेक्शन चेक करो, ये कौन सी डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज। इसका मतलब इस वायर के चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा, इस तरीके से प्रोड्यूस होगा। आया समझ में? ठीक है, तो इस तरीके से चेक करना है। एक और एग्जांपल ले लो, मान लो ये कोई वायर है और इसमें करंट फ्लो है आई, इधर फ्लो है, ऑब्जर्वर किधर खड़ा है, मान लो उधर खड़ा है, ये मान लो ये ऑब्जर्वर है अपना और ये देख रहा है, तो इसको करंट की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस होगा ना उसकी आपको डायरेक्शन बतानी है कि वो इसको क्या नजर आएगी, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। ये वायर है जिसमें करंट फ्लो किया जा रहा है, तो इसमें जैसे ही करंट फ्लो करेंगे तो इससे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा वायर के चारों तरफ, वो इस पर्सन को कौन सी डायरेक्शन में नजर आएगा, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ये आपको चेक करके बताना है। कैसे चेक करना है, ऑब्जर्वर की तरफ खड़े हो जाते हैं पहले तो, करंट इधर जा रहा है, है ना, तो जिस डायरेक्शन में करंट है उधर थंब को पॉइंट कर लो, है ना। तो देखो फिंगर्स कैसे घूम रही है, इस वायर के ऊपर वाली साइड से तो ये इनवर्ड जाएंगे और ऐसे घूम के ये नीचे वाले पोर्शन से आउटवर्ड आएंगी। मतलब अगर मैं इसको ड्रॉ करके बताऊं तो यहाँ पे इस तरीके से आपको इसको ड्रॉ करना है और ऊपर वाले पोर्शन में ये इनवर्ड जा रही होंगी। ये वाला पोर्शन मैंने आगे दिखाया है, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इधर से इनवर्ड जा रहा होगा और ऐसे घूम के इधर से बाहर की तरफ आ रहा होगा, ऐसे होगा ये। आया क्या समझ में? करंट के डायरेक्शन में थंब किया तो फिंगर्स ऊपर तो इनवर्ड गई और नीचे आउटवर्ड आ रही है, तो ये कौन सी डायरेक्शन है बताओ? ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो इस ऑब्जर्वर को जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन नजर आएगी वो क्या होगी? क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको मैग्नेटिक फील्ड नजर आएगा। बोलो आया क्या समझ में?